हेलो बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं शुक शावको दंत। अभी तक हम पढ़ चुके हैं कि विंध्य नाम का एक छोटा सा जंगल है, उसमें पंपा नाम का एक कमलों का तालाब है और उसी उसी के पश्चिम तट पर एक पुराना सेमल का वृक्ष है, जहाँ पर एक तोता अपने पिता के साथ रह रहा है। इस बच्चे के उत्पन्न होने पर इसकी माता की प्रसव वेदना से मृत्यु हो गई और पिता तो इसका पालन पोषण कर रहे। एक बार वहाँ अचानक कोलाहल की ध्वनि हुई, जिसको सुनकर मैं बालक होने के कारण डर गया और मैंने पिता की गोद में छिपे छिपे गर्दन को फैलाकर यह क्या है देखने की इच्छा से शबर सेनापति को देखा। तो आओ आगे पढ़ते हैं। आसीत च, आसीत जमा च, आसीत था च और मैं मनसी, और मैं मैं मेरे मनसी मन में, और मेरे मन में था, अरे मोह प्रायम एतेषाम जीवितम, अरे अज्ञान से भरा हुआ इन शबरों का जीवन होता है। ये अत्र एतेषाम पदम कस्मै प्रयुक्तम? शबराणाम या शबरेभ्यः। आहारो मधु मांस आदि, आहार क्या है इनका? मधु मांस आदि, शराब और मांस आदि को खाना। श्रमो मृग्या, श्रम शिकार करना है। शास्त्रम शिवारुतम, शास्त्र क्या है? शास्त्र सियारण्यों का रोना। प्रज्ञा शकुनी ज्ञानम, और बुद्धि क्या है? शकुनी नाम ज्ञानम। शकुनी कहते हैं पक्षियों को, तो बुद्धि क्या है? पक्षियों का ज्ञान, अर्थात पक्षियों के बारे में जानकारी प्राप्त करना। तो उस तोते के मन में क्या विचार आया कि इनका जीवन तो अज्ञान से भरा हुआ है, ये मधु और मांस खाते हैं और शिकार ही करना इनका श्रम है, श्यानियों का रोना ही इनका शास्त्र है और पक्षियों के बारे में जानना इनका ज्ञान है। यस्मिन जमा ए, यस्मिन ए, जिस ही कानने निवसंती, वन में रहते हैं, जिस ही वन में रहते हैं, तत् एव उत्खात मूलम अशेषता कुर्वन्ति, उसी को ही उत्खात मूलम तहस नहस अशेषतः बिल्कुल जड़ सहित तहस नहस कुर्वन्ति कर देते हैं। जिस भी जिस ही वन में रहते हैं उसी को ही जड़ सहित तहस नहस कर देते हैं। अस्मिन् वाक्ये क्रियापदं किं कुर्वन्ति इति ऐसा चिंतयति एव मयि, मेरे द्वारा ऐसा सोचा ही जा रहा था। शबर सेनापति स आगत्य, वह शबर सेनापति आकर तस्य एक उस ही तरो अधः छायायाम, पेड़ के नीचे छाया में, परिजन उपनीत परिजनोपनीत, परिजनों के द्वारा लाए गए पल्लवासने पत्तों के आसन पर सब उपाविशत बैठ गया। मैं ऐसा सोच ही रहा था कि क्या हुआ, शबर सेनापति वहां आया और वहीं उसी पेड़ के नीचे छाया में अपने परिजनों के द्वारा, अपने संबंधियों के द्वारा लाए गए पत्तों के आसन पर बैठ गया। आपीत सलिलो भुक्त मृणालिकः च उत्थाय अपगत श्रमः सकलेन सैन्येन सह अभिमतं दिशम अयासीत। आपीत सलिलो जल पिए हुए, जल पी, जल पिए हुए, भुक्त खाया, क्या खाया? मृणालिका कमल की डंडी को, जल पिया, कमल की डंडी खाई, च और उठाए उठकर, कैसा उठ गया वो? अपगत श्रम, जिसका श्रम दूर हो गया है, सकलेन सैन्येन सह, पूरी सेना के साथ, अभिमतम इच्छित दिशा दिशा की ओर अयासी चला गया। उसने जल पिया, कमल की डंडियां खाई और जिसका श्रम दूर हो गया है ऐसे उस शबर सेनापति उठकर संपूर्ण सेना के साथ इच्छित दिशा की ओर चला गया। सकलेन सेनापति सैन्य पे मैंने सर्कल किया है, देखते हो क्यों ये सर्कल इसलिए किया है बेटा, ये विशेषण विशेष्य भाव है। सकलेन विशेषण और सैन्येन विशेष्य। शबराणाम विशेषता का अस्ति, उनकी क्या विशेषता थी? जिस ही वन में रहते थे उसी को जड़ सहित तहस नहस कर देते थे। तो यस्मिन् कानने निवसन्ति तदैव उत्खात मूलम अशेषता कुर्वन्ति। उत्थाय इति पदे कः प्रत्यय? ल्यप। ल्यप प्रत्यय का एक और उदाहरण भी आया इसमें, आगत्य, आ जमा गम जमा ल्यप। एक तमस्तु जरत् शबर तस्मिन्नेव तरुतले मुहूर्तमिव व्यलंबत। एक तमः तु उनमें से एक, जरत शबरः बूढ़ा शबर, तस्मिन एव उसी ही तरुतले वृक्ष के नीचे मुहूर्तमिव क्षण भर के लिए व्यलंबत रुक गया। उनमें से ही एक बूढ़ा शबर उसी ही पेड़ के नीचे क्षण भर के लिए रुक गया। अंतरिते च और चले जाने पर, सेनापतौ सेनापति के, और सेनापति के चले जाने पर ससुचिरम उसने जल्दी ही आरुक्षु आरुरुक्षु चढ़ने की इच्छा वाला, तब उस वनस्पति वनस्पति को आमूलात अपश्यत, जड़ से लेकर पूरा, पूरे, पूरी वनस्पति को देखा, जड़ सहित संपूर्ण वनस्पति को देखा। तो सेनापति के चले जाने पर उसने उसने किसने? उस बूढ़े शबर ने जल्दी ही उस पर चढ़ने की इच्छा से पूरे पूरे पेड़ को, पूरी वनस्पति को जड़ से लेकर पूरी तरह से देखा। किसने देखा? बूढ़े शबर ने। तो अत्र सपदम कस्मै प्रयुक्तम? जरत शबरः। अस्मिन् वाक्ये क्रियापदं किम्? अपश्यत्। उत्क्रान्तमिव। उत्क्रान्तमिव तस्मिन् क्षणे तदालोकन भीतानां शुककुलानाम् असुभिः। उत्क्रांतमिव उत्क्रांतम निकल गए, बखेरू उड़ गए, एवं मानो तस्मिन् क्षणे उस क्षण तद आलोकन भीतानाम उसके देखने से डरे हुए शुक कुलानाम असुभी तोतों के कुलों के प्राण उस क्षण उसके देखने मात्र से ही तोतों के कुलों के प्राण मानो निकल गए। उस समय ऐसे लगा, तोतों को ऐसा लगा कि इसने पेड़ को ऊपर से नीचे देखा है तो अभी ये सारे पेड़ को तहस नहस कर देगा, तो उसी क्षण मानो उनके प्राण निकल गए। किमिव दुष्करम अकरुणानाम, किम क्या इव के समान ही निश्चय ही दुष्करम कठिन अकरुणा नाम कठोर व्यक्तियों के लिए, कठोर व्यक्तियों के लिए क्या काम कठिन है? यतः सः तम यत्नेन पादपम आरुह्य फलानीव तस्य वनस्पते कोटरेभ्यः शुक शावकान् गृहीत। यतः स क्योंकि वह तम अयत्नेन क्योंकि उस शबर सेनापति ने उनको बिना किसी प्रयत्न के, तब उस शबर ने बिना किसी प्रयत्न के ही पादपम आरुह्य पेड़ पर चढ़कर फलानी फलानी इव फलों के समान तस्य वनस्पते कोटरेभ्यः उस पेड़ के कोटरों से शुक शावकान अग्रहीत तोते के बच्चों को पकड़ लिया। अब क्या हुआ? उस शबर ने, बूढ़े शबर ने वह पेड़ पर चढ़ा और फलों के समान, जैसे वनस्पति से फलों को लिया जाता है ना पेड़ से, वैसे ही उसने कोटरों से तोते के बच्चों को पकड़ लिया। पकड़ कर क्या किया? अब गता सुना च और मार दिया।
मारकर क्षितौ अपातयत, भूमि पर फेंक दिया। तोते के बच्चों को पकड़ा और भूमि पर फेंक दिया। तातः तु तदवलोक्य विषाद शून्याम अश्रुजलप्लुताम दृशम इतस्ततः विक्षिपन् पक्ष संपुटेन आच्छाद्य माम स्नेह परवशो मदरक्षणाकुलो अभवत्। तातस्तु पिता ने तो तद उसको अवलोक्य देखकर विषाद शून्याम दुख से शून्य हुई अश्रु जल प्लुता आंसुओं की जल से गीली दृशम दृष्टि को इतस्ततः इधर उधर विक्षिपन डालते हुए पंख संपुटेन पंखों के अंदर अपने पंखों के अंदर आच्छाद्य ढककर माम मुझको स्नेह परवशो स्नेह के परवश में स्नेह के वशीभूत होकर मद रक्षणाकुलो अभवत मेरी रक्षा के लिए व्याकुल हो गए। पिता तो उनको देखकर दुख से शून्य हुई और आंसुओं के जल से गीली दृष्टि को इधर उधर फेंकते हुए मुझको पंखों के अंदर ढककर स्नेह के वशीभूत होकर मेरी रक्षा के लिए व्याकुल हो गए। अब क्या हुआ? आ, पिता बहुत दुखी हो गए। उन्होंने अपने इधर उधर देखा और मुझे अपने पंखों में छुपा लिया और मेरी रक्षा के लिए वो व्याकुल। असौ अपि यानी कि वह बूढ़ा शबर भी पापा क्रमेण पाप के क्रम से शाखांतर संचरमाणो एक शाखा से दूसरी शाखा पर चलता हुआ मत कोटर द्वारा मागत्य मेरे कोटर के द्वार पर आकर भुजंग भीषणम बाहु प्रसार्य सांप के समान भीषण भुजाओं को फैलाकर मुहुर मुहुर बार बार दत्त चंचु प्रहारम चोच के प्रहार को बार बार चोच के प्रहार को करने वाला उत्कूजंतम ऊँची आवाज़ में चिल्लाने वाले को आकृष्य खींचकर, चिल्लाने वाले तातम आकृष्य पिता को खींचकर अपगता सुम अकरोत, मृत्यु को प्राप्त करा दिया गया, अर्थात उनको मार दिया गया। मामतु स्वल्पत्वात्, और मुझे तो छोटा होने के कारण कथमपि न अलक्ष्यत, किसी भी प्रकार नहीं देखा। अब वो पापी एक शाखा से दूसरी शाखा पर जाते हुए वो मेरी, मेरे कोटर की द्वार पर आ गया और उसने डरावने सांप की तरह अपनी भुजाओं को फैला लिया और मेरे पिता जो कि चोट से प्रहार कर रहे थे और चिल्ला रहे थे, ऐसे मेरे पिता को खींचा, उनके प्राणों को हरण कर लिया और मुझे छोटा होने के कारण वो नहीं देख पाया। उपरतम च, उपरतम कहते हैं मरे हुए, और मरे हुए को, मरे हुए किसको? तम, उस पिता को। उपरतम च तम अवनी तले अमुंचत, और मरे हुए उनको भूमि पर फेंक दिया। अहमपि, और मैं भी, तत्चरणांतराले, उन्हीं के चरणों के बीच में प्रवेशित शिरोधरो, अपनी गर्दन को छुपाए हुए, अपनी गर्दन को प्रवेश कराए हुए, निभृत छुपे हुए, अंक लीन गोद में छिपे हुए, तेनेव सह, उन्हीं के साथ, पवन वश संपुंजितस्य, पवनस्य वशा तेन संपुंजितस्य, यानी कि हवा के वश से, हवा के कारण इकट्ठे किए गए शुष्क रा, पत्र राशि ऊपरी, सूखे पत्तों की राशि के ऊपर पतितम आत्मानम अपश्यम, गिरे हुए अपने आप को देखा। अब क्या हुआ, मैं भी उन्हीं के चरणों के बीच में था, तो मैंने अपनी गर्दन को उन्हीं उसी के अंदर छिपाए रखा, उन्हीं की गोद में छिपा छिपा मैं, जब हवा तेज चलती है तो पत्तों का ढेर इकट्ठा हो जाता है, तो ऐसे पत्तों के ढेर में, सूखे पत्तों के ढेर के ऊपर मैंने अपने आप को गिरे हुए देखा। यावत् च असौ, और जब तक वह, वह कौन, वह शबर, तरु शिखरान अवतरती, पेड़ के शिखर से उतरता है, तावत अहम, तब तक मैं पितरम उपरतम उत उपरतम उत्सृज्य, मरे हुए पिता को छोड़कर नृशंस इव, कठोर की भांति, जैसे मेरा हृदय बड़ा कठोर हो गया था। स्नेह रसा अनभिज्ञो, स्नेह रस से अनजान, जैसे कि मेरे पिता ने मुझे कभी स्नेह ना किया हो, ऐसा स्नेह रस से अनजान, भयेन एव, डर के कारण ही, केवलम, केवल अभिभूयमाना, केवल डर से अभिभूत होकर, लुठन इतस्ततः, लुढ़कते हुए, गिरते पड़ते हुए, इधर उधर इधर उधर गिरते पड़ते हुए, न अति दूरवर्ती न, न अति दूर मतलब पास ही, पास ही स्थित तमाल पादप से तमाल वृक्ष के मूल देशम अविषम, जड़ भाग में घुस गया, मूल देश में प्रवेश कर गया। तो क्या हुआ, जब तक वो बूढ़ा शबर पेड़ से उतरता है तब तक मैंने क्या किया, मेरे मेरे पिता की मृत्यु हो चुकी थी, तो मानो मेरा हृदय कठोर हो गया हूँ, मानो मुझे स्नेह रस, मैं स्नेह रस को न जानता हूँ, केवल केवल मात्र डर के कारण इधर उधर लुढ़क गिरता पड़ता हुआ पास ही तमाल के मूल देश में घुस गया, प्रवेश कर गया। इतस्ततः एव भी अव्यय, अव्यय पद होते क्या है, सह भी अव्यय पद है, च भी अव्यय पद है, तू भी अव्यय पद है, अभी भी अव्यय पद है। अव्यय पद होते क्या है, अव्यय पद होते क्या है, जो लिंग वचन काल किसी भी दृष्टि से कभी नहीं बदलते, अव्यय कहलाते हैं। सृज्य, अस्मिन् शब्दे कः प्रत्यय? ल्यप्। ल्यप् प्रत्यय अन्य कोऽपि उदाहरणं प्रसार आच्छाद्य शोभनम। तो अब हम देखते हैं इसकी व्याकरण। ये इसकी व्याकरण है, ये संधि शब्द है जो मैंने आपको इसके साथ साथ करवाए हैं। एक पेज और भी है इसमें, वो भी देख लेते हैं। ये संधि है और ये समास भी है और कुछ प्रत्यय भी है। तो अगले वीडियो में हम देखेंगे इसी का पठित अवबोधनम। आज के लिए इतना ही।